हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों H S S C C E T mains exam को देखते हुए हरियाणा जीएस और Haryana C E T group D के एग्जाम को देखते हुए हरियाणा जीएस का एक मेन टॉपिक जो हरियाणा के अंदर पूछा जाता है, हरियाणा में रेलवे का टॉपिक दोस्तों आज हम करेंगे। चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि सही समय पर आपको सही लेटेस्ट जॉब इन्फॉर्मेशन और रेगुलर क्लासेज मिलती रहें। चलिए हरियाणा का टॉपिक शुरू करते हैं दोस्तों। रेलवे के जो ना एग्जाम्स में, जो हरियाणा के एग्जाम्स में रेलवे का जो टॉपिक पूछा जाता है, सबसे पहला क्वेश्चन बनता है हरियाणा हरियाणा में रेल म्यूजियम कहाँ है और इसकी स्थापना कब हुई थी। तो दोस्तों हरियाणा के अंदर रेल म्यूजियम जो है ना वो रेवाड़ी ज़िले के अंदर है और अठारह सौ तिरानवे में इसकी स्थापना हुई थी। अठारह सौ तिरानवे में स्थापना हुई रेल म्यूजियम की, हरियाणा के अंदर है कहाँ पे, जो है ना रेवाड़ी में रहेगा। हरियाणा में पहली रेल लाइन कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो दोस्तों बात करेंगे जो पहली बार एक तरीके से व्यापार के लिए रेल चलाई गई थी जो फर्रुखनगर से दिल्ली के बीच, तो फर्रुखनगर गुरुग्राम में है, तो ये नमक ढोने के लिए व्यापार के केंद्र से अंग्रेज़ों के टाइम पर दोस्तों ये रेल चली थी नमक ढोने के लिए, यानी व्यापार के लिए। उसके बाद है पहली सीएनजी ट्रेन हरियाणा में कब और कहाँ से कहाँ तक चली? पहली सीएनजी ट्रेन तो ध्यान रखिएगा रेवाड़ी से रोहतक। यहाँ पे क्वेश्चन की लैंग्वेज दोस्तों एग्जामिनर कई बार बदल देता है, आपका रोहतक से रेवाड़ी भी दे देगा, तो ध्यान से याद रखिएगा रो रेवाड़ी से रोहतक के बीच, रेवाड़ी से रोहतक के बीच दोस्तों पहली सीएनजी ट्रेन चली थी तेरह जनवरी 2015 को, तेरह जनवरी 2015 को। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहीं से बनता है, दूसरी सीएनजी ट्रेन हरियाणा में कहां से कहां और कब चली? तो दोस्तों दूसरी सीएनजी ट्रेन ध्यान रखिएगा 24 जून 2016 को, 24 जून 2016 को सोनीपत से जींद के मध्य, सोनीपत से जींद के मध्य दूसरी सीएनजी ट्रेन चली थी। उसके बाद अगला क्वेश्चन है दिल्ली सराय रोहिला से फर्रुखनगर के बीच पहली सोलर ट्रेन चली थी भारत की। दोस्तों भारत की पहली सोलर ट्रेन हरियाणा में भी पहली, कहाँ से कहाँ तक? दिल्ली के सराय रोहिला से फर्रुखनगर गुरुग्राम के बीच पहली सोलर ट्रेन। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कालका शिमला रेलवे लाइन की स्थापना कब हुई और इसे विश्व विरासत सूची ने हेरिटेज साइट में कब घोषित किया गया? तो कालका शिमला रेलवे लाइन की स्थापना दोस्तों अठारह सौ अठानवे में हुई थी। कालका पंचकुला से लेकर शिमला तक ये जाती है, एक टॉय ट्रेन यानी पर्यटक ट्रेन इसे हम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है देश की पहली निजी रेल गुरुग्राम में चलती है, यानी कि दोस्तों प्राइवेट रेल जो है छोटे टाइप पर चलती है, ये डीएलएफ मेट्रो जिसको हम बोलते हैं, ये देश की पहली निजी रेल सेवा रहेगी। उसके बाद है हरियाणा का सबसे बड़ा जंक्शन कौन सा है? तो हरियाणा का रेवाड़ी जो है ना दोस्तों रेलवे जंक्शन सबसे बड़ा हरियाणा में, यहाँ से छह तरफ लाइन जाती है, यानी कि दोस्तों जिस तरीके से बताऊं मैं रेवाड़ी जंक्शन से छह तरफ छह लाइनों में विभाजित हो जाती है। एक साइड दिल्ली आ जाती है, राजस्थान चली जाती है, इस साइड ऐसे अलग अलग जो है ना लाइन बढ़ जाती है, तो छः तरफ यहाँ से रेलवे लाइन जाती है। सबसे बड़ा हरियाणा का और सबसे पुराना जो ये रहेगा। उसके बाद है हरियाणा का सबसे व्यस्तम रेलवे जंक्शन और स्टेशन कौन सा है? तो अम्बाला कैंट दोस्तों ये रहेगा, अम्बाला छावनी ये सबसे व्यस्तम रेलवे जंक्शन रहेगा।
उसके बाद हरियाणा का सबसे छोटा रेलवे जंक्शन गड्डी हरसरू गुरुग्राम के अंदर रहेगा। सबसे बड़ा मैंने बता दिया, व्यस्त मैंने बता दिया, अब छोटा ध्यान रखिएगा गड्डी हरसरू गुरुग्राम के अंदर। हरियाणा का सबसे स्वच्छ रेलवे जंक्शन रहेगा रेवाड़ी। रेलवे की जो वर्कशॉप है ये कहाँ पर है? तो यहाँ पर दोस्तों ये आपकी जगाधरी यमुनानगर में रहेगी। उन्नीस सौ बावन में ये रेलवे वर्कशॉप लगाई गई थी। यहाँ पर क्वेश्चन बहुत बारी पूछा जाता है दोस्तों, किस रेलगाड़ी का यहाँ पर जो है ना काम होता, तो शताब्दी एक्सप्रेस के यहाँ पर दोस्तों जो है ना वैगन व्हील सफाई जो सभी कुछ है, यानी कि शताब्दी एक्सप्रेस के लिए स्पेशल यहाँ पे मरम्मत कार्य होता है रेलवे जो वर्कशॉप जगाधरी के अंदर उन्नीस सौ बावन में लगाई गई थी। रेलवे केच केयर यूनिट प्रस्तावित कहाँ पर है? तो हिसार के अंदर ये आपकी बनाई जाएगी। हरियाणा में रेलवे की कुल लंबाई, दो क्वेश्चन यहाँ से बढ़ते हैं। एक तो आज़ादी के टाइम रेलवे की कुल लंबाई कितनी थी, यानी कि जब माफ कीजिएगा दोस्तों हरियाणा बनने के टाइम पर, आज़ादी के टाइम पर नहीं, हरियाणा बना उन्नीस सौ छियासठ में, तब रेलवे की कुल लंबाई थी बत्तीस सौ पैंतालीस पॉइंट एक एक मीटर। और आज वर्तमान में हरियाणा में रेलवे की लंबाई है तिरतालीस सौ चौंतीस पॉइंट दो नौ किलोमीटर। तो ये क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगला है कालका शिमला रेलवे लाइन को कब रेलवे हेरिटेज घोषित किया गया था? तो 2007 में दोस्तों ये घोषित किया गया था। ऐसा क्वेश्चन ये दोस्तों अभी बदल गया है इस क्वेश्चन का राइट आंसर, लेकिन ऐसे ही बार बार ये रिपीटेड क्वेश्चन रहता तो इसका आंसर रहेगा। क्वेश्चन है हरियाणा के नूह या मेवात जिले में कोई भी रेलवे लाइन नहीं है। एक तो ये क्वेश्चन इस तरीके से बनता है, क्वेश्चन पूछेगा हरियाणा के किस जिले में कोई भी रेलवे लाइन नहीं है, तो हरियाणा के मेवात जिले में कोई भी रेलवे लाइन नहीं है। एक दूसरी तरीके का ऐसा ही क्वेश्चन बनता है, हरियाणा के किस जिले में कोई भी नेशनल हाईवे नहीं है, यानी राष्ट्रीय राजमार्ग नहीं है, उसका राइट आंसर महेंद्रगढ़ रहता है। लेकिन दोनों का क्वेश्चन बदल चुका दोस्तों। अब महेंद्रगढ़ के अंदर भी जो ना मैं आपकी यहाँ से दिल्ली झुंझुनू जो रेवा दिल्ली झुंझुनू रेवाड़ी कुछ दोस्तों इस तरीके की एन एच एक सौ अड़तालीस बी जो बनाया गया है वो आपका यहाँ से महेंद्रगढ़ से ही होकर जाता, तो ये क्वेश्चन बदल चुका है, लेकिन आंसर बिल्कुल आजकल ऐसा ही क्वेश्चन रहता है, रिपीटेड क्वेश्चन ये रहता है, तो महेंद्रगढ़ ही उस क्वेश्चन का राइट आंसर मिलता है। इसी तरीके से एक लाइन नई लाइन बिछा दी गई है जो दोस्तों आपके नूह मेवात से होकर जाती है, लेकिन ये क्वेश्चन बिल्कुल टिप टॉप ऐसे ही कॉपी कर लेती है एच एस एस सी, तो राइट आंसर मेवात ही रहेगा। तो इस प्रकार का क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा दोनों का ही आंसर ये होगा आपका। रेलवे लाइन नहीं पूछेगा तो मेवात के अंदर, नेशनल हाईवे नहीं पूछेगा तो महेंद्रगढ़ के अंदर। लेकिन फिलहाल ये बदल चुके हैं, लेकिन H S S C previous year और पहले के ही क्वेश्चन को आंसर सिलेक्ट करता है, तो ये दोनों आंसर ध्यान रखिएगा। उसके बाद हरियाणा में कुल रेलवे स्टेशन कितने हैं? तो 211 रेलवे स्टेशन रहेंगे, जिसमें सबसे बड़ा मैंने आपको बता दिया रेलवे स्टेशन, रेलवे जंक्शन, व्यस्तम, सभी प्रकार के क्वेश्चन दोस्तों मैंने आपको बता दिए हैं। तो ये हरियाणा में रेलवे के ज़्यादातर क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट थे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी वीडियो में फिलहाल इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हरियाणा।